Hey guys, welcome back to Abhyuday classes UP. तो आज के इस वीडियो में हम हमारे बायोलॉजिकल साइंस का लेसन प्लान डिस्कस करने वाले हैं, जिसका टॉपिक है कोशिका। तो चलिए देखते हैं, ये हमारा पाठ्ययोजना संख्या जो है आठवें नंबर का है। सिर्फ ये हम आठवां लेसन प्लान ही डिस्कस नहीं कर रहे हैं, ऑलरेडी हमने चैनल पर तीस से अधिक ही लेसन प्लान डिस्कस किए हुए हैं, चाहे फिजिकल साइंस हो या बायोलॉजिकल साइंस हो या अदर जो सब्जेक्ट होते हैं हमारे सिविक्स, हिस्ट्री, ये सारे सब्जेक्ट के हमने लेसन प्लान ऑलरेडी तीस से अधिक ही डिस्कस किए हुए हैं। अगर आपको किसी भी टॉपिक का लेसन प्लान चाहिए किसी भी सब्जेक्ट में तो आपको मिल जाएगा अवश्य ही। आप लेसन प्लान का वीडियो चैनल पर भी देख सकते हैं और प्लेलिस्ट भी तैयार है, आप चाहें तो वहाँ से भी जाकर चेक कर सकते हैं और मैं लिंक भी दे दूँगी, अगर आपको ज़रूरत होती है तो आप वहाँ से भी जाकर देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम देखते हैं। छात्राध्यापिका या छात्राध्यापक का नाम, प्रशिक्षण केंद्र, दिनांक, कक्षा, वर्ग, विषय, उपविषय, चक्र, अवधि, ये सारी चीज़ें लिखने के बाद हम सीधा आते हैं प्रकरण पर हमारे। तो आज का हमारा प्रकरण हमें पता है क्या है, कोशिका। ठीक, जैसा कि हमने पिछले वीडियो में हमने जंतु ऊतक और उसके बाद पादप ऊतक, विटामिन, पौधों के, पौधों में पोषण, पौधों के विभिन्न भाग, पुष्प की संरचना, सूक्ष्म जीव, रुधिर, विटामिन, इन सारे टॉपिक का लेसन प्लान हमने डिस्कस किया हुआ है। ऑलरेडी चैनल पर आपको इन सारे टॉपिक का लेसन प्लान मिल जाएगा। ठीक, तो चलिए देखते हैं इसके बाद क्या है, सामान्य उद्देश्य लिखेंगे। सामान्य उद्देश्य में क्या लिखते हैं, कुल हम सात आठ पॉइंट्स लिखते हैं, हमें पता है, या पूर्ववत लिखते हुए आगे बढ़ते हैं। तो आपके कॉलेज का जो भी फॉर्मेट होगा उस हिसाब से जो थोड़े बहुत चेंजेज होंगे आप कर लेंगे। अगर पूर्ववत लिखना होगा तो पूर्ववत लिखेंगे, या अगर ये सारे पॉइंट्स लिखने हैं तो सारे पॉइंट्स लिखेंगे। ठीक है, इतना करिए। फिर हम देखते हैं अनुदेशनात्मक या विशिष्ट उद्देश्य जिसे हम लिखते हैं उसे। अब हम लिखेंगे विशिष्ट उद्देश्य में पहला ज्ञानात्मक उद्देश्य, जिसमें लिखते हैं छात्र कोशिका के बारे में बता सकेंगे। बोधात्मक में लिखेंगे छात्र कोशिका की व्याख्या कर सकेंगे। और उसके बाद क्रियात्मक उद्देश्य लिखते हैं, जिसमें लिखते हैं छात्र कोशिका का महत्व दैनिक जीवन में समझ सकेंगे। ये हो गया हमारा विशिष्ट उद्देश्य। सहायक सामग्री लिखेंगे, जिसमें लिखेंगे चार्ट पेपर पर बना चित्र, जो भी चीज़ें आप टीचिंग के दौरान यूज करते हैं सहायक सामग्री के तौर पर वही चीज़ें आप यहाँ पे लिखते हैं। शिक्षण विधियाँ में प्रश्नीकरण विधि, व्याख्यान विधि और प्रयोग प्रदर्शन विधि, ये सारी चीज़ें लिखेंगे। पूर्व ज्ञान में लिखेंगे छात्र कोशिका के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। उसके बाद प्रस्तावना का प्रश्न लिखते हैं, जिसमें लिखेंगे पहला क्वेश्चन, आप पढ़ने के लिए कहाँ आते हैं? तो हम पढ़ने के लिए विद्यालय या स्कूल में आते हैं। ठीक, दूसरा है विद्यालय का निर्माण किन वस्तुओं से मिलकर होता है? तो ईंट, सीमेंट आदि से मिलकर होता है। उसके बाद तीसरा प्रश्न लिखेंगे, इसी प्रकार हमारे शरीर का निर्माण किससे होता है? तो इसी प्रकार हमारे शरीर का निर्माण किससे होता है? कोशिका से होता है।
इसके बाद समस्यात्मक प्रश्न लिखेंगे कि कोशिका के बारे में विस्तार से बताइए। तो ये हो जाएगा जो होता है हमारा समस्यात्मक प्रश्न और इसके बाद हम उद्देश्य कथन लिख के आगे बढ़ते हैं। ठीक, इतना हो गया प्रस्तावना का प्रश्न। अब लिखेंगे उद्देश्य कथन। उद्देश्य कथन में लिखेंगे आज हम लोग कोशिका के बारे में अध्ययन करेंगे। अब इसके बाद अनुदेशनात्मक प्रक्रिया लिखते हैं, जिसमें लिखेंगे प्रस्तुत अनुदेशनात्मक प्रक्रिया को तीन शिक्षण बिंदुओं में प्रस्तुत किया गया, जो क्रमशः कोशिका, कोशिका के प्रकार व एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय जीव हैं। ये होता हमारा अनुदेशनात्मक प्रक्रिया। इसके बाद क्या करेंगे हम, अपना पहला शिक्षण बिंदु लिखेंगे कोशिका, जिसमें पहला क्वेश्चन लिखेंगे सजीव किसे कहते हैं। तो जिनमें जीवन पाया जाता है उसे क्या कहते हैं, सजीव कहते हैं। दूसरा लिखेंगे जीवन की मूलभूत इकाई क्या है, तो जीवन की मूलभूत इकाई कोशिका है। फिर मौन प्रश्न लिखेंगे। मौन प्रश्न में लिखेंगे कोशिका के बारे में आप क्या जानते हैं। यहाँ पे जो है छात्र हो जाएंगे मौन। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे अपने स्पष्टीकरण पे। स्पष्टीकरण में लिखेंगे सभी जीवों का शरीर अनेक सूक्ष्म इकाइयों से मिलकर बना होता है जिसे कोशिका कहते हैं। कोशिका जीवन की रचनात्मक, कार्यात्मक तथा मूलभूत इकाई होती है। कोशिका की खोज सर्वप्रथम रॉबर्ट हुक ने सन सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में किया था। इन्हें कोशिका का जनक माना जाता है। कोशिका का विधिवत अध्ययन कोशिका विज्ञान यानी कि साइटोलॉजी कहलाता है। ये हो गया हमारा पहले शिक्षण बिंदु का स्पष्टीकरण। इसके बाद हम लिखेंगे अपना श्यामपट्ट कार्य। श्यामपट्ट कार्य में जो भी चीज़ें आप लिखते हैं यहाँ पे स्पष्टीकरण में या टीचिंग के दौरान जो ब्लैक बोर्ड पर लिखते हैं वही सारी चीज़ें यहाँ पे लिख देते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं अब हम अपने दूसरे शिक्षण बिंदु पर, कोशिका के प्रकार। ये हमारा दूसरा शिक्षण बिंदु है। इसमें पहला क्वेश्चन है कोशिका की खोज किसने की थी, तो कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने किया था। दूसरा, कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है, कोशिका का अध्ययन कोशिका विज्ञान कहलाता है। और तीसरा क्वेश्चन है कोशिका कितने प्रकार की होती है, तो यहाँ पे जो है छात्र मौन हो जाएंगे। फिर हम आगे बढ़ेंगे अपने स्पष्टीकरण की ओर। स्पष्टीकरण देने से पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे डायग्राम, तो ये आप दूसरा जो हमारा शिक्षण बिंदु है कोशिका के प्रकार, उसमें आप बनाएंगे। या तो आप श्यामपट्ट कार्य वाले बॉक्स में बनाते हैं या तो अलग से आप पेज कोई लेंगे सादा और उस पर जो प्लेन पेज होगा उस पर बनाकर आप पेस्ट कर देते हैं अपने उस शिक्षण बिंदु के ठीक सामने। इसका आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, फिर हम स्पष्टीकरण देखेंगे। ठीक है, इसका एक बार स्क्रीनशॉट लीजिएगा। प्रोकैरियोटिक, यूकैरियोटिक कोशिका, विषाणु जीवाणु बना लेंगे आप।
ओके, हो गया, आगे बढ़ें। अब हम देखते हैं अपना दूसरे शिक्षण बिंदु का स्पष्टीकरण। इसमें लिखेंगे कोशिका दो प्रकार की होती है, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक कोशिका। प्रोकैरियोटिक कोशिका में लिखेंगे कि ऐसी कोशिका जो अविकसित होती है जिनमें कोई स्पष्ट केंद्रक नहीं होता है। उदाहरण लिख लेंगे जीवाणु और विषाणु का। फिर यूकैरियोटिक कोशिका लिखेंगे, ऐसी कोशिकाएं जो विकसित होती हैं जिनमें संगठित केंद्रक पाया जाता है। उदाहरण पेड़ पौधे, जीव जंतु, फंगस आदि लिख लेंगे। यहाँ पे छात्र छात्र ध्यान से सुनते हैं और उसके बाद श्यामपट्ट कार्य आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है कोशिका के प्रकार प्रोकैरियोटिक कोशिका, यूकैरियोटिक कोशिका। तो ये सारी चीज़ें आप लिख देंगे। इसके बाद आगे बढ़ेंगे हम अपने तीसरे शिक्षण बिंदु पर। तीसरा शिक्षण बिंदु हमारा एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय जीव, यह हमारा तीसरा शिक्षण बिंदु है। अब इसमें क्वेश्चन लिखेंगे कोशिका कितने प्रकार की होती है, तो कोशिका जो है दो प्रकार की होती है। फिर दूसरा क्वेश्चन लिखेंगे प्रोकैरियोटिक कोशिका का उदाहरण बताइए, तो प्रोकैरियोटिक कोशिका के उदाहरण जीवाणु और विषाणु हैं। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन लिखेंगे एक कोशिकीय व बहुकोशिकीय जीव के बारे में आप क्या जानते हैं। यहाँ पे जो है छात्र हो जाएंगे मौन, आप छात्र मौन लिख देंगे। उसके बाद स्पष्टीकरण की ओर बढ़ेंगे। स्पष्टीकरण में लिखेंगे वह जीव जिनमें केवल एक ही कोशिका हो वह एक कोशिकीय जीव कहलाते हैं। उदाहरण अमीबा, पैरामीशियम आदि। दूसरा लिखेंगे बहुकोशिकीय जीव, वे जीव जो एक से अधिक कोशिकाओं से बने होते हैं वह बहुकोशिकीय जीव कहलाते हैं। उदाहरण पेड़ पौधे, जीव जंतु आदि। ये सारी चीज़ें आप लिख देंगे यहाँ पे। अब श्यामपट्ट कार्य कर लेंगे, अमीबा का चित्र बना लेंगे, एक कोशिकीय जीव का उदाहरण, बहुकोशिकीय जीव का भी उदाहरण लिख देंगे। अब आगे बढ़ते हैं हम निरीक्षण कार्य पर अपने। निरीक्षण कार्य में लिखेंगे कि छात्र अध्यापिका द्वारा छात्रों को या छात्र अध्यापक द्वारा छात्रों को श्यामपट्ट कार्य उतारने का निर्देश दिया जाएगा तथा कक्षा में अनुशासन बनाए रखते हुए निरीक्षण कार्य किया जाएगा। ये निरीक्षण कार्य हो जाएगा हमारा। और हाँ, अब इसके बाद पुनरावृत्ति का प्रश्न लिखेंगे। इसको लिखने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया Abhyuday Classes UP को, तो प्लीज़ एक बार से चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Abhyuday Classes UP से जुड़ना नहीं भूलेंगे। और वीडियो आपको हेल्पफुल लग रही है तो प्लीज़ लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। पुनरावृत्ति के प्रश्न में पहला क्वेश्चन लिखेंगे, कोशिका किसे कहते हैं। दूसरा, कोशिका की खोज किसने की थी। तीसरा, कोशिका कितने प्रकार की होती है। और चौथा क्वेश्चन लिखेंगे कि बहुकोशिकीय जीव किसे कहते हैं।
ठीक, ये हो गया हमारा पुनरावृत्ति का प्रश्न। इसके बाद हम गृह कार्य लिखेंगे और वहीं पर पाठ्य योजना हमारा समाप्त हो जाएगा। गृह कार्य में लिखेंगे सभी छात्र घर से कोशिका के बारे में लिखकर लाएंगे और इसी के साथ यहीं पर होता है हमारा पाठ्य योजना समाप्त। सो गाइज, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए चैनल से जुड़े रहें। जाते वक्त Abhyuday Classes UP को सब्सक्राइब और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर भी ज़रूर करते जाइएगा। Okay, thank you.